फोर प्ले अर्थात काम क्रिडा कैसे करें और उसके दस अलग-अलग टिप्स अभी मैं दे रहा हूं तो उसके बारे में आज बात्चीत करेंगे फोर प्ले बहुत ही जरूरी है सेक्स में और वह दिया आपको ठीक धंग से आता है और ठीक धंग से आप करते हैं तो डेफिने कर रहा हूं कि फोर प्ले करना बहुत ही जडूरी और यह बार बार मैंने अलग-अलग वीडियो में मेरे अलग-अलग भाशनों में बाता है हुआ है कोई भी सेक्स जबाब करते हैं तो उसमें तीन पांट एक है फोर प्ले पूर्व क्रिडा फिर एकृड़ा मतलब इंटर कॉर्स और फिर आफ्टर प्ले मतलब इंटर को सुने के बात में आउट प्ले आफ्टर प्ले होता है पश्चिम किर पूर पश्चिम और बी लोगों की चलती है फोर प्ले का महत्व इतना है कि बहुत सारे स्टेडीज में इसे बताया गया और तुम को पूछा कि क्या आपको कौन सा इंटर कोर्स अच्छा लगा पहला इंटर कोर्स की जिसमें दोनों सास में सोए लिंगा यूनियमें प्रवेश हुआ इंटर कोर्स किया बजिबें दूसरा व्यक् loneliness दूसरा फोर एंटर कोर्स किया इंटर सब्साइस संब बहुत जयादा और लगा और उसमें इंटरिस्टेशटर है इतना थूर्पले का है मांसिक क्या होता है मांसिक फाइदा ऐसा होता है कि जब आप फोर प्ले करते हो तो फोर प्ले में मतलब पूर्वक्रिडा या पूर्वक्रिडा तो उसमें क्या होता है कि डोपामिन स्रोटोनिल लेवल यह जो हैपी होर्मोन से इसका सिक्रिशन ब्रेन में होता है जब वो ब् तो उसका बहुत अच्छा मान्सीख फायदा होता है, four play का, number two, शारीक भी होता है, four play में होता कहा है, four play में जब या sex hormones and happy hormones circuit होता है, तो उससे खुन की जो धमनया है, मतलब रखत वाहिनी जो है, तो वो रखत वाहिनी जो है, मतलब blood vessels घाइलेट हो जाती है, because of these hormones और फिर उससे पेनिस में मतलब लिंग में ज्यादा मलड़ फ्लो बहने लगता है इसलिए इसलिए फोर्प्रेजर अब यह कारण जो है फोर्प्ले के दोनों भी तो यह तो बहुत बता है अभी आपको देखना है कि फोर्प्ले करना कैसे तो कोई भी इंट्रकॉर्स जो है व वह भी मैंने पहले बता है कि भाई इसको भी एक्साइटमेंड आना शुरू हो जाता है वह भी तयार हो जाती है उसको आज करने का है और फिर एंटाइम पे उसका मूड नहीं है पिर आपका मूड खराब हो जाता है ऐसा होगा नहीं देखो शादी के पहले आप डेट पे आते थे डेटिंग करते थे तो प्लैन निकरते थे ना फोद्फान करके पहले टाइम लेते थे बस बैसी शादी के बाद में भी करना है तो कॉल यूर वाइफ नंबर एक नंबर दो जबी आप जहां खरते हैं घर में तो जगव एकदम साफ सुधरी क्लीन होना चाहिए बेड क्लीन है बेड़ शीट क्लीन है तक्या नीटन क्लीन है और आप यभी कभी सिसक्राइब अलग-अलग बेड़ शीट का इस्तेमाल आप करते है रंग बीरंगी तो उससे भी अच्छी उत्ते जना आ साफसुदुरी स्पेस होना, बेड क्लीन होना तो उससे भी आपको फायदा होंगा, तो पहला है कि वाइफ को बुलाना, नमबर एक बोलके फिक्स टाइम करना, शेडूल यूर फोर प्ले, नमबर एक, नमबर दो क्लीन दर स्पेस, नमबर तीन आपने बॉडी स्प्रे मारना तो बॉडी स्प्रे मारना है, तो सनान करके बॉडी स्प्रे मारना है, दोनों को दोनों ने भी सनान करना है, और हो सकता है कि सनान आप दोनों साथ में करें, और बाद में फिर बॉडी स्प्रे मारे, तो उससे भी काफी अच्छा excitement बाद में आता है, नमबर तीन, नमबर च आपने distraction अभाइड करना है, distraction का मतलब होता है कि जब आप सेक्स करेंगे तो बच्चे आपको disturb कर सकते हैं, तो वो आपने planning किया है कि बढ़ापर, बच्चे disturb ना करें, TV आपको बहुत जाना है, डिस्टरब कर सकता है, इसका फोन आने वाला है, या फोन कॉल्स आते हैं, तो फ शान्त जगह है कि नहीं, silent place, तो ऐसा आपको सब तरह से देखना पड़ता है कि distraction नहीं होना चाहिए, शान्त दिमाग, पांचवा है कि शारिक जरुवते जो है उस समें नहीं होना चाहिए, तो शारिक जरुवते मतलब क्या है कि आपको बहुत भूक लगी है, पिशाप जरुवते आपकी वहां नहीं होना चाहिए, वो पूरी होनी चाहिए, मैं फिर से रिपिट कर रहा हूं, नमबर एक, schedule your sex, call your wife, नमबर दो, space जो है, वो clean and neat and everything, नमबर तीन, snarl और body spray दोनों ने करना है, नमबर चार, avoid distraction, बच्चे, TV, phone call, सब, नमबर पांच, शारिक deep kiss से चलू करना है, kissing, और वो lips का है, breast का है, गाल का है, होट का है, कान का है, तो उससे काफी ज़्यादा excitement डोनों को भी आता है, नमबर साथ, आप दोनों हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो इस्तेमाल जो जहां भी massage करना है, breast करना है, जहां भी करना है, तो वो दोनों कुछ तबी नया करे, नया करे मतलब ऐसा है कि आप जगह बदल सकते हैं, कभी सनान करते करते, बाट तबे तो उसमें sex हो सकता है, या कभी sofit बे कर दिया, कभी positions अलग अलग कर दिया, तो कुछ हर बार नया करना है, तो उसमें four play भी आप नया लाते तो बहुत अच्छा हो है, नमबर नो, रोमेंटिक बाते आपने करना जुरूरी है, रोमेंटिक बाते आप करते हैं, रोमेंटिक सील्स देखते हैं, रोमेंटिक वीडियो देखते हैं, तो उससे भी काफी अच्छा फायदा होता है, नमबर दस, आप मसाज करें, जोनों हाथ जो इसका इस्तिमाल आप massage करने में लगा सकते massage करने से बहुत जादा excitement आता है breath बहुत जादा sensitive होता है वैसी जो shoulders से sensitive होते है और फिर four plane में सबसे जादा sensitive और exciting जो जगह है वह है क्लाइड्रीस तो क्लाइड्रीस का आप stipulate करते है तिकलिंग करते हैं उमली से सिर्टार्णीन, सिक्रेशन बहु ज़़ादा होता है, इस्ट्रोजन का सिक्रेशन, प्रोजेस्ट्रान का सिक्रेशन बहु ज़़ादा होता है, और उससे excitement काफी ओरतों को आता है, इसलिए ख्लाइटोरिल स्टिबूलेशन करना पांच मिनिट से दस मिनिट तक बहुत ही ज़रूरी है फिर आप वजयना में योनी में इंसर्ट कर सकते हैं और फिंगरिंग कर सकते हैं और अंदर G-spot रहता है G-spot मतलब उपर के बाजु में upper wall वजया ना का यो निका upper wall जाए वहाँ G-spot रहता है तो वह G-spot जो है कि जहाँ एक ऐसी जगह एक सेंसी जगह है कि जहाँ blood vessels ज्यादा रहते है blood flow ज्यादा रहते है और बहुत excitement वहाँ थी है तो G-spot को भी आप stimulate करते हैं तो उससे भी बहुत जादा excitement आदा है तो यह ना भूले कि G-spot को करना stimulation और collateral stimulation करना है यह भी आप करते हैं और यह total four play आप करते हैं तो definitely एक अच्छा अनुभो दोनों को भी आएंगा और कभी आपको आपकी partner six के लिए ना नहीं को लेगे होता गया है कि यह four play करते नहीं है सिर्फ इंट्रकॉर्स होता है उसमें और तो जितना चाहिए उतना excitement मजा आता नहीं है कि उसके पहले ही आत्मिकाइदी डिश्चार्ज हो गया तो अवरत वैसी अदूरी रह जाती है और फिर वह दूसरे टाइम उसको करने के लिए इंट्रेस नहीं रहता है कि उसको लगता है कि मुझे तो मज़ा आई नहीं रहा है मुझे तो भीच में छोड़ दिया गया तो वह आएंगा नहीं और डिफिनेटली आपका सेक्स लाइफ बहुत ही अच्छा और आनददा है रहेगा यह आपको अच्छा लागतए ज़रूर लोगों को शेर करो मेरा मकसर है कि हमरे देश में लोग इसके बारे में बहुत ही अंजान है उनको मालूम नहीं अग्या नहीं है और इसके बार में बात-चीत नहीं होती है इतने खुली कोई बात करता नहीं है और फिर लोग सीखते हैं पॉन वीडियो देखें तो ये कम से कम एक एजुकेशनल चैनल के माध्यम से लोगों ने ये सीखना चाहिए और साइन्टिफिक सीखना चाहिए ताकि लोग सक्सेस्फुल जिंदगी सक्सेस्फुल हैपी सेक्स सब्सक्राइब करो लाइक करो आप आपका ख्याल रखेएगा आपके परिवार का ख्याल रखो क्योंकि आप बहुत बहुत मिल्यों थैंक्यू बेरी मच ओंक्यआव सक्सेस्फुल झाल झाल